नमस्कार दोस्तो अभी अभी की सबसे बड़ी खबर दोस्तो अभी अभी समुद्दर से उठ गया है भ्यानक तूफान अगली दो घंटों के भीतर पंदरे राज्यों में मचेगी अफरा तफरी, कई राज्यों में पहले से रेड अलट जारी हुआ है जी हाँ दोस्तों अभी अभी की सबसे बड़ी खवर आईमडी ने बताए कि आज चक्रवात का सीधा आसर दीखने वाला है आज कई राज्यों में तबाई मचने वाली है क्योंकि चक्रवात असनी का असली रूप आज देश दोस्तों देखने को मिल सकता है ओडिसा, जारखंड, पस्चिम मंगाल, 36 गार्ड, वही दोस्तों आंधर प्रदेश, तमिल लाडू, तेलंगाना, करनाटा, केरल के अंदर भारी से अतियंत भारी बारी सोनी की प्रबल संबावना यहाँ पर कई दिनों से मौसम पूरी तरीके से खराब, रुक रुक कर बारिस हो रही है और अब 120 से अधिक किलोमेटर प्रिस्ति घंटे की रप्तार से हवाई भी चल सकती है यहाँ पर तेज अंदर आ सकता है, धूल बरी आंदी भी चल सकती है, भानक इस्तिती पैदा हो सकती है यहाँ पर दोस्तों पहले से NDRF, SDRF की टीमों को अलेट पर मोड पर रखा है और प्रिदान मंत्री वोधी संपरक में केंदर सरकार से हर संबाव दोस्तों दी जा रही है, सबसे ज़्यादा नुकसान ओडिसा और अंडमान निकोबार के अंदर होने वाला है वहीं दोस्तों करनाटाक और आंद्र प्रिदेश के अंदर भी इस समय 90 से पिच्चाण में किलोमेटर पिटते घंटे की रफ्तार से तेज हवाए शुरू हो गई है बताये जा रहा है कि असनी चक्रवात का आसार 13 मई 2022 तक रहने वाला है साती उत्तर भारत के कैई राज्यों में धूल भरी आंदी चलेगी जिनमें राजिस्तान, मध्य प्रिदेश, दिल्ली, हर्याना, पंजाब, उत्तर प्रिदेश सामिल है तो दोस्तो बहुती बड़ी ख़बार मौसम इभाग को लेकर आई है लगातार दोस्तो आपको मौसम से संबंदिते जानकर यहां पर मिलती रहेंगी आपसे विंत्य की चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर ले आपने जिले का मौसम कैसा कॉमेंट पर बताजे हिंज वार्त बंद मतर